मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बयान ने एक बार फिर से सहयोगी दल बीजेपी को बैकफुट पर ढकेल दिया है। जिस तरह से एनआरसी पर नीतीश कुमार ने साफ स्टैंड लिया और ये कहा कि एनआरसी लागू होने का सवाल ही नहीं पैदा होता, उसके बाद बीजेपी के नेता की तरफ से कोई भी बयान अभी तक आया नहीं है, लेकिन सच्चिदानंद राय ने खुलकर इसका विरोध किया है। सच्चिदानंद राय जी, आपने कहा कि नीतीश कुमार का बयान गलत है।
नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि गलत है। प्रशांत किशोर तो बोल ही रहे हैं। अब नीतीश जी ने भी जो कल असेंबली के अंदर बात कही वो एक तरह से उसी का एंडोर्समेंट था, माने उन्हीं की भाषा है। देखिए, बाद में हालांकि उन्होंने बताया कि जिस तरह से असम में लागू हुआ, किन कारणों से लागू हुआ और, और कब से चल रहा था, आंसू वगैरह ने आंदोलन भी किया था। तो इसमें कोई संदेह नहीं कि जिस तरह से असम में लागू हुआ था वैसे देश भर में लागू करने की बात होनी नहीं चाहिए, क्योंकि वो असम एक विशेष परिस्थिति थी। लेकिन भारत देश जैसे एक बड़े और महान देश का नागरिक कोई भी किसी भी तरह से बन जाए और उसका कोई रिकॉर्ड ना हो, रजिस्टर ना हो, ये जमता नहीं है। आप जितने भी देखिएगा, कोई भी बड़े देश हैं, विकसित हों या विकासशील देश हों, एक, एक आध को छोड़ दीजिए अगर, तो हर जगह जो है नागरिकता के लिए नियम बने हैं, उन नियमों के हिसाब से उनका रजिस्टर मेंटेन होता है। हमारे यहाँ भी होना चाहिए, लेकिन हमारा देश बड़ा ही डाइवर्स, हर तरह के, मतलब कि हमारे हमारे यहाँ तो मतलब कि डाइवर्सिटी ही है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, यही हमारा परिचय है। तो उसका भी ख्याल करना है कि किस तरह से कोई भी वर्ग अपने आप को इसमें ये न महसूस करे कि उस वर्ग के खिलाफ कोई ये काम किया गया। मैं किसी खास वर्ग की तरफ इशारा नहीं कर रहा हूँ, कोई भी वर्ग जब मैं बात करता तो अमीर गरीब भी वर्ग ही है, वो चाहे जिस धर्म को मानते हो, जिस मजहब को मानते हो। तो ये ज़रूर है कि राष्ट्रीय स्तर पर पक्ष के विपक्ष के दलों को बैठकर ये मशवरा देना चाहिए कि एनआरसी के प्रावधान क्या होने चाहिए, नागरिकता के प्रावधान क्या होने चाहिए, किस आधार पर मान लिया जाएगा कि ये भारत के नागरिक हैं या नहीं है। और अगर नहीं है जो, वो घुसपैठिया है, उसको तो बाहर निकलना ही चाहिए। और आने वाले जो, जो समय में घुसपैठिए यहाँ आकर घर ना कर पाए, उसकी व्यवस्था भी लागू होनी चाहिए। तो एनआरसी लागू नहीं होने देंगे, इसका मैं विरोध करता हूँ। एनआरसी लागू होंगे, हाँ, एनआरसी जिस रूप में अभी असम असम में हुआ है उसका हम समर्थन नहीं करते हैं, ये बिल्कुल सही बात है। आपके विचार वैसे होते हैं। हम हालांकि भाजपा ने कभी नहीं कहा कि हम वैसा ही प्रावधान लागू करेंगे। हमारे प्रधानमंत्री ने साफ शब्दों में कहा है कि अभी एनआरसी की बात कहाँ है, अभी तो एनआरसी के प्रावधानों पर चर्चा नहीं हुई है। हमारे गृहमंत्री ने कहा कि एनआरसी लागू करेंगे जरूर, लेकिन आज ही लागू करेंगे और किस रूप में लागू करेंगे ये बात तो नहीं हुई है। तो इस पर बेमतलब की राजनीति जो हो रही है ना, और खासकर प्रशांत किशोर ने शगुफा छोड़ दिया कि CAA और NRC को एक करके देखिए। CAA लागू हो चुका है विद्वान महोदय, दस तारीख को कानून बन चुका है देश का। आप कहते हैं ना कि कांग्रेसियों, आप तुम लोग घोषणा कर दो कि तुम्हारे राज्य में लागू नहीं होगा, वो देश के कानून का विरोध करने का सिखा रहे हो। विद्वान बनिए तो विद्वान हर तरह से विद्वता दिखाइए। आप एक बहुत सुलझे हुए व्यक्ति मैं जानता हूँ, तो आप किसके साजिश का शिकार बना रहे हैं देश को? CAA का विरोध करवा रहे हैं, जो वो एक्ट जिसका आपकी पार्टी ने भी समर्थन दिया दोनों सदनों में और कानून बना, तो उसमें अभी वो सांप को रस्सी को सांप बता के डरा रहे हैं लोगों को। यही ना हो रहा है कि NRC आएगा तो CAA खत, खतरा बन जाएगा किसी समाज के लिए, किसी समुदाय के लिए। मत कीजिए, देशद्रोह का काम कर रहे हैं आप, ऐसा मत कीजिए, यही मेरा कहना है। और नीतीश जी जब चूंकि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कह दिया है कि हम उन्हीं के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे, अगला चुनाव एनडीए लड़ेगी, उस हिसाब से भी नीतीश जी से अपेक्षा है कि प्रशांत किशोर को भी वो चुप रहने का सलाह देंगे, और नहीं करेंगे तो जो भी उनके ऊपर कार्रवाई करनी होगी करेंगे। और बार बार ये NRC नहीं लागू होने देंगे वाली बात न कहकर NRC के किन प्रावधानों से लोगों को सुविधा हो सक, हो सकती है,
लेकिन साफ संकेत तो मिल गए हैं और जिस तरह से नीतीश कुमार का बयान आया, साफ लग रहे थे कि कहीं ना कहीं उनके बयान से आरजेडी के या यूँ कहें कि विपक्ष खेमा जो है, विपक्षी खेमा, वो काफ़ी खुश हुआ। और तेजस्वी का बयान भी आया लालू यादव के स्टाइल में, मर जाएंगे लेकिन NRC लागू नहीं होने देंगे। तो ये जो राजनीति है, जो नीतीश कुमार के बयान से एक तरह से कहें कि विपक्ष जो बार बार ये कह रहा है, बीजेपी के खिलाफ जाकर स्टैंड ले रहा है, विरोध कर रहा है, तो उसे बल तो मिल रहा है।
वही रस्सी के सांप बता रहे हैं लोग, जो बताया मैंने ना। और तेजस्वी से क्या अपेक्षा रखते हैं आप? 2015 के चुनाव में उनके पापा श्री ने कह दिया था कि मर जाएंगे लेकिन आरक्षण नहीं हटने देंगे, तो आरक्षण हट गया क्या? किसी को मरना पड़ा क्या? आप जेल में हैं तो अपने पापों की सजा भुगत रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आपको आप आरक्षण के लिए मरने गए हैं या कोई आरक्षण हटाने के पक्ष में है। कल तो सर्वसम्मति से पास हुआ, भाजपा भी उसमें थी, कोई विरोध का स्वर दिखा क्या? तो ये रस्सी को सांप बता के जो डरा रहे हैं लोगों को ना, कोई किसी को मरने वरने की जरूरत नहीं है। NRC जब लागू होना होगा तो बाकायदे संविधान के हिसाब से पहले प्रावधानों पर चर्चा होगी, ड्राफ्ट बिल बनेगा, सबके समक्ष जाएगा, उस पर चर्चा होगी, दोनों सदनों से पास होगा, राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलेगी, गजट होगा, तभी लागू होगा। और जब कानून बन जाएगा तो लागू होकर रहेगा। जैसे CAA कानून बन गया है तो लागू होकर रहेगा, उस पर चर्चा करके बेकार का फुटेज खा रहे हैं, सब बंद कीजिए।
आप कह रहे हैं, आपने भी अपने बयान में कहा कि अमित शाह जी ने नीतीश कुमार को ये कह दिया है कि उनके नेतृत्व में ही बिहार विधानसभा चुनाव लड़ा जाएगा, लेकिन संजय पासवान जो नेता, आपके नेता हैं, एमएलसी हैं, उन्होंने कहा कि अगर बीजेपी का कोई मुख्यमंत्री चेहरा होगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्या आप भी ऐसा मानते हैं?
संजय पासवान जी ने वही बात कही जो हर कार्यकर्ता भाजपा का अपने दिल में रखता है।
देखिए, नेतृत्व का निर्णय है और उसके साथ खड़ा होना एक बात है और दिल के अंदर बात क्या है ये कहना दूसरी बात है। तो निजी राय है और ये एक किसी भी कार्यकर्ता से पूछ लीजिए, कब हर कोई हो सकता है कि कैमरा के सामने और माइक पर ना बोल पाए, कभी अकेले में आप इनफॉर्मली बात कीजिएगा तो हर कार्यकर्ता चाह रहा है कि भाजपा का ही कोई कार्यकर्ता मुख्यमंत्री बने, हमारे बीच का ही कोई कार्यकर्ता मुख्यमंत्री बने। ये तो दिली इच्छा है, ये उन्होंने बताया है, मैं भी उसको कहता हूँ। लेकिन क्या निर्णय संजय पासवान सच्चिदानंद राय लेंगे? बिल्कुल नहीं। हमारा नेतृत्व है, नेतृत्व जो निर्णय लेगा हम अनुशासित सिपाही हैं, उसके साथ खड़े होंगे।
लेकिन कहीं ना कहीं तब समस्या आती है जब आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष ये कह देते हैं कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही चुनाव लड़ा जाएगा और नीतीश कुमार के बयानों से कहीं ना कहीं आप लोग जैसे कार्यकर्ता असमंजस में आ जाते हैं।
देखिए, असमंजस में नहीं आते हैं। अ, हमारे नेतृत्व ने जब निर्णय ले लिया है तो हम तो उसके साथ खड़े होंगे और करेंगे भी। देखा आपने उनचालीस सीट जीते तो सोलह सीट तो हमारे, सोलह छः बाईस सीट तो हमारे नहीं थे ना, गठबंधन का ही था। लेकिन जिताने में तो भाजपा कार्यकर्ताओं ने एड़ी चोटी एक कर दिया। आगे भी बंटवारा जो भी होगा हम लोग एड़ी चोटी एक कर देंगे। दो सौ तिरालीस सीटों पर भाजपा कार्यकर्ता मनोयोग से लड़ेंगे और नीतीश जी के नेतृत्व में अगर होना होगा तो उसी में लड़ेंगे। वो विषय नहीं है। विषय ये है कि नीतीश जी को क्लियर रहना चाहिए। ये कभी आ, कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना वाली बात नहीं होनी चाहिए। आप अगर मानते हैं कि सीएए एक्ट सही था, तभी आपने समर्थन दिया था, तो दिया था तो खुल के बोलिए कि सीएए एक्ट आज की तारीख में कानून बन चुका है और देश में बिहार में भी मजबूती से लागू होगा। एनपीआर ऑलरेडी आपने अधिसूचना जारी कर दी है, एनपीआर तो होकर ही रहेगा, होना ही है, आपने भी किया, आप करवा भी रहे हैं। तो nrc पर अभी इस समय कोई वक्तव्य देने की आवश्यकता, जब प्रधानमंत्री जी ने कह दिया कि अभी कुछ nrc की बात नहीं है, nrc पर पहले चर्चा होगी, सब लोग मन बना लेंगे, इसके बाद ही nrc लागू होगा, तो आप तो उस व्यवस्था के हिस्सा हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष ने अपने दल के, बिहार के मुख्यमंत्री के अलावे जो घटक दल है, जो हमारे हमारे गठबंधन का हिस्सा है, उस दल के आप राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। आपका उपाध्यक्ष जो शायद उपाध्यक्ष नहीं है, क्योंकि अभी तो अपने
अच्छा, उपाध्यक्ष पे आप कह रहे हैं, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर जो है उन्होंने एक और फॉर्मूला दिया था सीटों का, उसे आप किस रूप में देखते हैं? वो बार बार ये कह रहे हैं कि जेडीयू बड़ी पार्टी है, फॉर्मूला जो भी हो जेडीयू सबसे ज़्यादा सीटों पे लड़ेगी बीजेपी और एलजेपी से।
देखिए, वैसे तो इस पर हमको वक्तव्य देना नहीं चाहिए, क्योंकि सीटों का बंटवारा विशेष रूप से ये शीर्ष नेतृत्व को साथ बैठकर ही फैसला करना चाहिए। लेकिन चूंकि आप प्रशांत किशोर जी के बात पर हमसे एक प्रतिक्रिया चाहते हैं, तो मैं इतना जरूर उनसे जानना चाहूँगा कि फॉर्मूले तो बहुत हैं, फॉर्मूले तो 2014 के रिजल्ट का फॉर्मूला भी था, तब 2019 में बराबर बराबर सीट पर कैसे लड़ लिए? उसमें आपको कहना चाहिए था कि नहीं ये फॉर्मूला गलत हो रहा है, बाईस और दो के रेशियो में बंटना चाहिए था। तो ये सब बेकार, पहले क्या हुआ उन चीज़ों का बहुत महत्व नहीं है। जो बिहार हित में है, जो देश हित में है, जो दोनों दलों के हित में है, उसको ध्यान में रखते हुए शीर्ष नेतृत्व होंगे, वो निर्णय लेंगे। और जब हम कार्यकर्ताओं को पता चल जाएगा कि हमारे नेतृत्व का ये निर्णय है।
क्या लगता है कि नीतीश कुमार के इशारे पे ही प्रशांत किशोर बयान दे रहे हैं? क्योंकि नीतीश कुमार की राजनीति का आकलन करना बहुत कम आदमी के बस की बात होती है, तो क्या लगता है कि नीतीश कुमार अभी देख रहे हैं, वेट एंड वॉच की स्थिति में है कि इन बयानों का क्या प्रभाव सहयोगी दलों पर पड़ता है?
अब तो आप मुझे माइंड रीडर के रूप में प्रेजेंट करना चाहते हैं, मैं कैसे जानूंगा कि किसके इशारे पर प्रशांत किशोर कह रहे हैं। प्रशांत किशोर एक व्यवसायी हैं और राजनीति का व्यवसाय करते हैं, नेता बनाते खुद उन्होंने कई बार कहा है कि मैं तो प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और सांसद बनाता हूं, तो विधायक विधायक तो बना ही दूंगा ना। उनके पार्टी में ही प्रतिक्रिया आई थी उस पर, प्रशांत किशोर जो है उतना ही बने। अब बाकी बात सही है, मीडिया वालों ने तो उनका ऐसा ही इमेज बना दिया है कि वही प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और विधायक बनाते हैं। आजकल टीवी पर बहुत ज़्यादा दिखने भी लगे हैं, पहले तो पर्दे के पीछे रहते थे, तो जो चैनल खोजिए वहीं पर उनका घंटों घंटों का इंटरव्यू चल रहा है। तो वो किसी से पूछ कर या किसी के इशारे पर कहते होंगे, ऐसा लगता नहीं है। लेकिन लेकिन कल जिस तरह से नीतीश जी ने बिना कारण एनआरसी तो बिहार में लागू नहीं होगा कहा, उससे लगता है कि अब इनके इशारे पर हो रहा हो या उनके इशारे पर ये कह रहे हैं, कुछ ना कुछ तो है। दोनों की बोली ये कैसे हो गई? राष्ट्रीय राष्ट्रीय अध्यक्ष ना आप हैं तो आपको घट अपने जो सहयोगी दल हैं उनकी भावनाओं के अनुरूप ही ना रहना पड़ेगा, और अगर नहीं है तो उसका फोरम अलग है। ये सब बातें कहनी है तो उस फोरम पर कहिए। ये विपक्षियों के बीच में असहज तो हम लोग हो ही जाते हैं ना, इसमें क्या कहना, अच्छा असहज तो हो जाते हैं। भाजपा तो, तो कल से ही असहज होकर बैठी हुई है। लेकिन ठीक है, राजनीति में बहुत से ऐसे मौके आते हैं जब आदमी असहज होता है और फिर सहज हो जाता है। राजनीति में तो कुछ भी संभव है। कहते हैं कि anything can happen in politics, तो एनीथिंग कैन हैपन। क्या कहा जाए, कल क्या होगा। एक तो और आज बयान दिया है इनसे इन्होंने, डॉक्टर संजय पासवान ने, आपने देखा होगा, एक और बयान आया है कि गठबंधन में दूसरे दल भी हो सकते हैं, दूसरा तरह का गठबंधन ही बन सकता है। तो मैं उतना दूर नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं ये जरूर कहता हूं कि पहले भी ऐसा हुआ है। अब छोड़िए ना, यहाँ तो हम लोग चार साल अलग रहने के बाद फिर से दोबारा इकट्ठा हुए हैं। शिवसेना तो कभी अलग नहीं हुई थी, चुनाव भी साथ मिलकर लड़ लिए, जनता का जनादेश भी मिल गया, इसके बाद में जाके कांग्रेस ने सरकार बना ली। तो पॉलिटिक्स में क्या हो सकता है, जब आदमी अपना चरित्र गिरा दे तो क्या क्या नहीं कर सकता है। तो इसलिए उन चीज़ों पर हम लोग भाई एक साधारण और बड़ा इमोशनल कार्यकर्ता हम लोग हैं, हम लोग दिल से राजनीति करते हैं और समाज सेवा की राजनीति करते हैं। तो हम लोग तो उस जो बड़े बड़े मठाधीश,
लेकिन अपनी भावनाओं से अवगत कराएंगे, जो शीर्ष नेतृत्व है उसे अवगत कराएंगे कि हाँ किससे नुकसान हो सकता है या इन डिसीजनों से फायदा हो सकता है।
देखिए मीडिया के माध्यम से तो नहीं बताएंगे, ये तो तय सही बात है, उसका फोरम होगा, हम दिल्ली जाएंगे, हम लोग बैठेंगे, बताएंगे कि हम लोग क्या फील करते हैं। अब उस पर संज्ञान कितना लिया जाएगा या हमारे बात हमको समझाया जाएगा कि हमारी बात को माना जाएगा, ये सब बात मैं नहीं जानता। मीडिया के माध्यम से तो बिल्कुल कोई संदेश देना नहीं चाहेंगे। हाँ, भावनाओं को से अवगत करना ये अलग चीज़ हो गई।
लेकिन सहयोगी दल के बारे में कुछ ऐसी बातें जो हम लोग के मन में होगी भी या जिसके बारे में कुछ जानकारी भी होगी तो मीडिया के माध्यम से थोड़ी बताएंगे। वो तो हम सीधे जब बंद कमरे में अपने नेतृत्व को बताने का प्रयास करेंगे।